हेलो डॉक्टर्स, तो आज electric potential के बारे में समझेंगे, उसके जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कितना इम्पोर्टेंट है और किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं और कुछ अच्छे कॉन्सेप्ट्स जो हैं जो हमारे एग्जाम में सीधे पूछे जाते हैं उसके बारे में समझेंगे आज, वो डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलो शुरू करें, let's start. Okay, so suppose हमारे पास में एक इलेक्ट्रिक फील्ड है कोई, है ना, ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड है और यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड है ऑब्वियसली ना, हाँ ओके। सो यहाँ पर एक पॉइंट है, सपोज कोई भी पॉइंट है, ये, ये पॉइंट P है। अब पॉइंट P पर इस इलेक्ट्रिक फील्ड में कितना पोटेंशियल है, मतलब पोटेंशियल पॉइंट P का जो पोटेंशियल है वो हमें निकालना है। कैसे निकालेंगे? जो इसकी डेफिनेशन है पोटेंशियल की वो क्या है कि हम इन्फिनिटी से एक पॉइंट चार्ज लेके आते हैं। क्या करते हैं? इन्फिनिटी से एक पॉइंट चार्ज लेके आते हैं। कहाँ पर? पॉइंट चार्ज कैसा? यूनिट पॉजिटिव चार्ज है ना, यूनिट मतलब आपका कितना चार्ज रहेगा, ये यूनिट, यूनिट चार्ज रहेगा, है ना, हाँ, जिसकी वैल्यू कितनी रहेगी? यूनिट चार्ज रहेगी। ओके, ये इन्फिनिटी है और सपोज यहाँ से हमने क्यू नॉट चार्ज है, यूनिट पॉजिटिव चार्ज है, इसको यहाँ तक लेके आए। सो इसमें जो वर्क हुआ, एक्सटर्नल फोर्स ने वर्क किया, अच्छा एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है इस पर, उसने जो वर्क किया वो वर्क पर यूनिट चार्ज, वो यहाँ पे क्या होगा? पोटेंशियल होगा ना। वैसे potential difference को हम डिफाइन करते हैं, so we can say V P minus V infinity is equal to W external by Q naught per unit charge है ना, ठीक है, समझ में आ रही बात। और इसको लेते हैं हम zero, so V P equal to W external by Q naught. ये हमारा potential at point P in a electric field ये हो गया। ठीक है, क्या किया हमने? एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को इलेक्ट्रिक फील्ड में स्लोली लेके आए, राइट। क्या कह रहा हूँ मैं यहाँ पे, हम ये कह सकते हैं कि इसकी काइनेटिक एनर्जी है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, या फिर के ई कह सकते हो, के ई आपका ऑलमोस्ट जीरो है, बहुत स्लो स्लोली लेके आए हैं हम, राइट। और क्या हुआ है, इलेक्ट्रिक फील्ड में आए तो इलेक्ट्रिक फील्ड ने इस पर फोर्स लगाया, फोर्स लगाया तो उस फोर्स को हमने क्या किया, उतना ही फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लगाया और उसको बैलेंस किया उस फोर्स को, जिससे कि क्या हुआ, इलेक्ट्रिक मतलब वर्क करना पड़ा हमें ना, वाह, हाँ, एक्सटर्नल वर्क, क्योंकि फोर्स को अगर हम अपोज कर रहे हैं तो हमें वर्क करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? बिल्कुल करना पड़ेगा। अच्छा, पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट अगर आपको ध्यान हो तो हम कहें पोटेंशियल एनर्जी क्या थी, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी क्या है बेटा, ये है आपका जो वर्क हुआ, एक्सटर्नल वर्क उसके इक्वल है, राइट। मतलब जो चार्ज को इन्फिनिटी से और कहाँ तक, पॉइंट पी तक लेके आए इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो जितना वर्क हुआ, एक्सटर्नल वर्क हुआ, that will be equal to change in potential energy. ये हमने पहले पहले पढ़ा था, डिस्कस किया था ना, ध्यान है? हाँ, गुड। तो अगर हम ये कह लें कि भैया जो पोटेंशियल एनर्जी में चेंज आया और वो पर यूनिट चार्ज कर दे, तो that will be equal to क्या होगा, potential at that point, right. So V P can also be defined as V P is equal to delta U upon Q naught, और ये हो गया U P minus U infinity. इसको ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं, लेकिन हमें डेफिनेशन के चक्कर में ज़्यादा नहीं पढ़ना है। हमें एक सिंपल पता होना चाहिए कि भाई अगर हम एक पॉजिटिव यूनिट चार्ज को किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में लेके आते हैं, कहाँ से, इन्फिनिटी से, तो उस पर जो वर्क करना पड़ा हमें that is equal to positive unit charge, बोल रहा हूँ मैं, ध्यान रखना। तो पॉजिटिव यूनिट चार्ज को लेके आते हैं तो that will be equal to potential at that point in the electric field, right. Clear है? ग्रेट। और अगर मान लो यूनिट चार्ज नहीं है, उसकी कुछ वैल्यू है, तो जो वर्क करना पड़ेगा that will be equal to change in potential energy. और हम कह सकते हैं कि इन्फिनिटी पर जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वो कितनी होती है, कितनी अज्यूम करते हैं, interaction potential energy, electrostatic potential energy कौन सी बात कर रहे हैं हम, ऑब्वियसली Electrostatic potential energy की बात कर रहे हैं बेटा, है ना। हाँ, कंफ्यूज मत होना, दूसरी कोई पोटेंशियल एनर्जी नहीं होगी यहाँ पर, है ना, राइट। सो ये डब्ल्यू एक्सटर्नल, सो हम यू पी को डिफाइन करते हैं दैट इज डब्ल्यू एक्सटर्नल, मतलब पॉइंट पी पर पोटेंशियल एनर्जी, ये हम पहले ही सीख चुके हैं। तो चलो नेक्स्ट पॉइंट पर आगे बढ़ते हैं। अब बात आती है कि अगर यूनिट पॉजिटिव चार्ज है तो उसकी वजह से हमने इलेक्ट्रिक फील्ड डिफाइन किया था। सपोज यहाँ पर एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज है प्लस क्यू, राइट, और इससे कहीं आर डिस्टेंस पे, ये कोई आर डिस्टेंस पे एक पॉइंट है, कितनी डिस्टेंस पे, आर डिस्टेंस पर, लेट अस से पी पॉइंट है, ए पॉइंट है, कुछ भी कह लो ना, कोई फर्क थोड़ी पड़ेगा उससे, राइट। और यहाँ पर इसकी वजह से पोटेंशियल कितना होगा, तो हम क्या करेंगे, इसका जो पोटेंशियल, ये इलेक्ट्रिक फील्ड होगा इसका, तो हम यूनिटी कहाँ से, इन्फिनिटी से unit charge positive, positive unit charge लेके आएंगे, कहाँ पर, ये इस पॉइंट पर, राइट। तो इसमें जो वर्क करना पड़ेगा हमें W external, that will be equal to potential at this point, because यहाँ पे पोटेंशियल कितना है, वी इन्फिनिटी कितना होता है पोटेंशियल, जीरो अज्यूम करते हैं, इसको रेफरेंस पॉइंट लेते हैं हम, राइट। समझ में आ गई बात, वेरी गुड। सो ये हम कैसे लिखते हैं यहाँ पर, आपका V A will be equal to K Q by R. Simple formula है बिल्कुल। पॉइंट चार्ज की वजह से आर डिस्टेंस पे एक पॉइंट पर पोटेंशियल कितना होगा, के क्यू बाई आर. अगर इतने इधर आर डिस्टेंस पे इधर बात करें हम, इससे इधर बात करें आर डिस्टेंस पे, तो कितना होगा पोटेंशियल? ऑब्वियसली पोटेंशियल कैसी क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है बेटा, क्योंकि किसके रेस्पेक्ट में डिफाइन कर रहे हैं इसे, इलेक्ट्रिक फील्ड आपकी वेक्टर क्वांटिटी है और पोटेंशियल आपकी स्केलर क्वांटिटी है, तो ये बात ध्यान रखना है ना, हाँ कंफ्यूज नहीं होना। तो अगर इस पॉइंट पे भी हम बात करें आर डिस्टेंस पे, इधर से इधर से आर डिस्टेंस पे हम बात करें कि पोटेंशियल कितना होगा, तो ये पोटेंशियल कितना होगा, वही ये सपोज पॉइंट बी है और डिस्टेंस आर है ना दोनों के बीच में यहाँ से, so V B will be equal to K Q by R. अगर यहाँ पे बात करें इससे यहाँ पर, तो यहाँ पर भी के क्यू बाई आर ही होगा पोटेंशियल, राइट। कितने पे, आर डिस्टेंस, डिस्टेंस सेम होनी चाहिए ना, डिस्टेंस पर डिपेंड कर रहा है ना, हाँ ये डिस्टेंस आपकी आर है, तो, तो किसी भी डायरेक्शन में ले लो तो कितना होगा potential difference आपका, पोटेंशियल कितना होगा उस पॉइंट पर, पॉइंट चार्ज की वजह से आर होगा। अगर हम बात करें कि इसको माइनस माइनस कर देते हैं, सपोज ये, ये माइनस क्यू चार्ज है, तो इसकी वजह से आर डिस्टेंस पे पोटेंशियल कितना होगा, सोच सकते हो। ये मान लो पॉइंट पी है और ये डिस्टेंस कितनी है यहाँ से आर है। अब ये हमें पता है कि भाई स्केलर क्वांटिटी है, राइट। कैसी क्वांटिटी, पोटेंशियल स्केलर क्वांटिटी है, डायरेक्शन का कोई मतलब बचता ही नहीं है। समझ आ रही है बात? हाँ, डायरेक्शन का कोई मतलब नहीं है यहाँ पे, स्केलर क्वांटिटी है। तो क्या होगा पी पॉइंट पर पोटेंशियल पहले ही डिफाइन करते, मतलब इन्फिनिटी से हम यूनिट चार्ज लेके आएंगे, उस पर जो वर्क हुआ that will be equal to K Q by R. लेकिन यहाँ पे हम चार्ज का साइन लेंगे, सो माइनस के क्यू बाई आर होगा। पी पर कितना होगा, माइनस के क्यू बाई आर होगा। अगर इसको वैसे समझे तो हम जैसे ही इसके फील्ड में आएगा चार्ज, यूनिट चार्ज, उसको ये अट्रैक्ट कर देगा और वर्क डन कैसा हो जाएगा, एक्सटर्नल वर्क कितना हो जाएगा, एक्सटर्नल वर्क कुछ करना ही पड़ेगा, बल्कि ये चार्ज खुद मतलब फील्ड की वजह से वर्क हो रहा है, राइट। तो उसी डायरेक्शन में वर्क हो रहा है तो माइनस हो जाएगा, and that's why it is minus K Q by R. चलो उस चक्कर को छोड़ दो, सिंपल इतना समझो कि अगर आर डिस्टेंस पे किसी भी माइनस क्यू चार्ज की वजह से पोटेंशियल डिफरेंस पूछता है, that will be equal to minus K Q by R. Okay, समझ गया, समझ में आई बात कि नहीं आई? Very good. अब देखते हैं कि हमारे पास में मान लो यहाँ पे एक प्लस क्यू चार्ज है और यहाँ पे माइनस क्यू चार्ज है, माइनस क्यू चार्ज है, माइनस क्यू चार्ज है, राइट। इसके साथ में एक तीसरा और प्लस क्यू चार्ज है, प्लस क्यू चार्ज है। और हम कहें कि किसी भी पॉइंट पर, किसी भी पॉइंट पी पर, यहाँ पर है सपोज पॉइंट पी, या फिर यहाँ पर मान लेते हैं, let us assume point P कहाँ पर है, ये किसी भी लोकेशन पे ले लो, ये पॉइंट पी है। तो यहाँ से अगर हम कहें कि इसकी डिस्टेंस भी है अलग अलग है इनकी ना, अलग अलग ही हो गई ऑब्वियसली। तो ये देखो यहाँ से सपोज ये आर वन डिस्टेंस है इसकी, यहाँ से इस पॉइंट की आर टू डिस्टेंस है, यहाँ से इस पॉइंट की आर थ्री डिस्टेंस है। So potential at point P due to these three charges क्या होगा, सिंपल इनका सम होगा पोटेंशियल, है ना। इसकी वजह से जो पोटेंशियल यहाँ पे होगा प्लस इसकी वजह से जो पोटेंशियल होगा वो प्लस इसकी वजह से पोटेंशियल होगा, राइट। वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, क्या कर रहा हूँ मैं, वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, इसलिए कोई चक्कर में मत पड़ जाना। इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर क्वांटिटी है, लेकिन पोटेंशियल आपका कैसी है, स्केलर क्वांटिटी है। सो यहाँ पे हम तीनों की वजह से पोटेंशियल निकाल लेंगे, वो क्या होगा, निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं sir. So V P is equal to, इसकी वजह से ये के क्यू बाई आर, ये पॉइंट, ये चार्ज जो है इसकी वजह से ये माइनस का चार्ज है, सो माइनस का हो जाएगा के क्यू बाई, ये आर वन है, के क्यू बाई आर टू, और ये आपका कैसा है, प्लस का ही है, सो के Q by R three. Potential क्या हो गया, के क्यू बाहर आ जाएगा, one upon R one plus one upon R three minus one upon R two. बहुत सिंपल है। अगर ये फील्ड होता, इलेक्ट्रिक फील्ड की हम बात कर रहे होते इनके चार्जेस की वजह से, तो फिर हमें कंपोनेंट लेने पड़ते और फिर एक्स में निकालना पड़ता, फिर वाई में निकालना पड़ता, है ना। हाँ, ऐसे करना पड़ता है बेटा, ठीक है। हाँ, नेट निकालने के लिए फिर हम उसको वेक्टर की हेल्प लेते। तो ये समझ में आ गया, बिल्कुल क्लियर है, वेरी गुड। अब देखो इस पर कौन, इसके ग्राफ पर भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं, है ना। तो ग्राफ कैसा बनेगा, अगर मान लेट अस अज्यूम कि ये आपका एक पॉजिटिव चार्ज प्लस क्यू है, यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज है, अगर हम कहें और इसका ग्राफ ये अगर इस एक्सिस पे हम इसको क्या लेते हैं, वी ले लेते हैं, और ये हमारा ऐसे लेते हैं ना हम, ध्यान है कि नहीं है, ये आर हो गया, ये आर हो गया इधर, ये वी है, तो कैसे बनेगा ग्राफ, अरे यहाँ पे हाईएस्ट रहेगा के Q by R, so infinite, इस तरह से जाएगा बेटा। इधर पॉजिटिव, अब देखो पॉजिटिव चार्ज की वजह से आपका जो इलेक्ट्रिक फील्ड हमने ड्रॉ किया था वो तो यहाँ पे पॉजिटिव आया था, लेकिन यहाँ पे नेगेटिव आ गया था ना, इधर नेगेटिव आएगा, आर नेगेटिव हो जाएगी, तो ये अगर ओरिजिन मान लेते हैं हम तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आर का कोई फर्क नहीं पड़ता, कितना रहेगा, इसका यहाँ पर भी ये ऐसे ही आएगा, राइट। समझ में आ रही है ग्राफ कैसे बनेगा? इस तरीके से बनेगा। ऊपर ये भी पॉजिटिव रहेगा, इधर भी पॉजिटिव रहेगा और इधर भी पॉजिटिव रहेगा। पोटेंशियल कैसा रहेगा? अगर आप, मैं अभी दिखा सीखा था ना कि पोटेंशियल चाहे यहाँ पे निकालो या फिर इधर निकालो, इस पॉइंट पे निकालो, कहीं पर भी निकालो, तो पोटेंशियल क्या आएगा? पॉजिटिव आएगा बेटा, सिंपल सी बात है, राइट। अगर यही नेगेटिव चार्ज होता, सपोज ये नेगेटिव चार्ज है, ये कैसा है? नेगेटिव चार्ज है। अब अब नेगेटिव चार्ज है तो क्या आएगा बता सकते हो? सोच के बताओ फटाफट, सोचो सोचो, ग्राफ कैसा बनेगा? ये V है, ये आपका R है, इधर ये भी R हो गया ना। हाँ, ग्राफ कैसा बनेगा? नेगेटिव है, और किसी भी R डिस्टेंस पे पोटेंशियल क्या होता है? वी आर कह लो या वी पी कह लो ना, minus K Q by R, यही पोटेंशियल होता है बेटा, ठीक है कि नहीं है? ग्रेट। सो नेगेटिव बनेगा पोटेंशियल, यहाँ पे पॉजिटिव है ऊपर की तरफ ग्राफ में, और इधर क्या है? नेगेटिव है। समझे कि नहीं समझे? वेरी गुड, इतने समझदार तो हो ही चुके हैं सर अब हम, है ना। हाँ, ग्राफ ग्राफ तो आपने ड्रॉ किया ही है बेटा, तो कैसे आएगा ग्राफ आपका? इस तरह से आएगा, राइट। दोनों कैसे आएंगे? नेगेटिव आएंगे। और जब इसकी तरफ आर, आर जब जीरो की तरफ जाएगा तो ये टेंड्स टू इन्फिनिटी, राइट। जब आर ग्रेटर हो गया तो it will tends to zero, right. समझ में आ रही बात? हाँ, ये आपके ग्राफ बनते हैं इस तरीके से। और ग्राफ कैसे बन सकता है? ग्राफ पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, बिल्कुल थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन पूछना होगा उसको, तो वो आपका ग्राफ पे क्वेश्चन पूछ सकता है। और किस तरीके से पूछ सकता है? देखो, ये हो सकता है कि भैया यहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज ले लिया क्यू, ये क्यू चार्ज ले लिया, इधर भी एक पॉजिटिव चार्ज ले लिया, कितनी है दोनों के बीच में डिस्टेंस सपोज आर है, कितनी है? आर डिस्टेंस ले ली, ए ले लो, आर ले लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक्स ले लो, कुछ भी ले लो बेटा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इस तरह से इसका ग्राफ बनवा लेगा आपसे। तो ये हमने देखा था क्या कि ग्राफ में कैसे जाएगा, यहाँ से ऊपर पॉजिटिव चार्ज से ये बनता है ग्राफ, ऐसे ऐसे आएगा और ये इधर चला जाएगा और ये इधर ऐसे जाएगा, इधर ऐसे आएगा। देखो बनाए, हाँ चलो मैं ड्रॉ करता हूँ, देखना ध्यान से देखना बेटा, दोनों की वजह से देखो यहाँ से इसको ग्राफ ऐसे आएगा, राइट, और इधर से पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज ग्राफ ड्रॉ करना सीखा था ना अभी हमने, ये इस तरह से आएगा। इधर इस ये भी पॉजिटिव चार्ज, ये कितना ही है, वही प्लस क्यू चार्ज है बेटा, ये भी आपका प्लस क्यू चार्ज था, राइट। हाँ तो इसका ग्राफ इधर तो इधर बन जाएगा ऐसे, और इसका इस तरह से। तो ये मिलेगा ऐसे नहीं, यहाँ पे एक्चुअल में, एक्चुअल में तो क्या होगा, ये इधर नीचे आएगा और ये नीचे आएगा, ये इधर से आएगा, फिर दोनों का जो बनेगा फाइनल वो थोड़ा सा ऐसे नहीं बनेगा, ये नहीं बनेगा, इनमें चेंज आएगा थोड़ा सा ना। हाँ कैसे, फाइनल आपका इस तरह से बनेगा, यहाँ से थोड़ा सा उठा हुआ रहेगा, ये यू शेप में बन जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? सिंपल चीज़ें हैं यार, बहुत मुश्किल चीज़ें नहीं है। और इसका भी जो इफेक्ट आएगा इधर, तो इसकी वजह से जो फाइनल ग्राफ बनेगा ये भी, ये भी थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ सा बनेगा। ये इसका इधर की वजह से पोटेंशियल आएगा तो ये भी थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ बनेगा बेटा, इस तरीके से। मतलब इधर तो ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस, क्योंकि ये तो बहुत ग्रेटर, ग्रेटर वैल्यू होगी, तो इस तरह से रहेगा ना। हाँ तो ये इस तरह का बनेगा, राइट। ग्रीन वाला फाइनल ग्राफ होगा। समझे कि नहीं समझे? क्लियर है? नेगेटिव बोल देता है यहाँ पे कि कैसा चार्ज है, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है सपोज, ये प्लस क्यू चार्ज हो गया, यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज हो गया, प्लस यहाँ पे आपका नेगेटिव किससे लेते हैं, चलो येलो से ले लेते हैं, ओके, ये नेगेटिव चार्ज हो गया, राइट। तो कुछ बच्चों को हो सकता है ये चीज़ें नहीं पढ़ी, लेकिन ये तुम्हारे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं बेटा ना, अच्छे जो क्वेश्चन बनेंगे वो इसी तरह के ग्राफ वगैरह पे बनेंगे, राइट। बच्चों को लग रहा होगा कि सर क्या पढ़ा रहे हैं पता नहीं, कुछ एक दो बच्चों को ऐसे महसूस हो रहा होगा, है ना। हाँ, लेकिन ग्राफ पे अच्छे क्वेश्चन बनते बेटा तुम्हारे, ठीक है। हाँ तो ये देखो क्या होगा, प्लस चार्ज है, ये प्लस क्यू चार्ज है, ये आपका माइनस क्यू चार्ज है यहाँ पर, है ना, है कि नहीं है, माइनस क्यू चार्ज है। तो अब इसका ग्राफ बनाओ, प्लॉट करो, कौन से, इससे कर देते हैं, चलो इससे इसका करते हैं। तो ये क्या आएगा इसका ग्राफ, इसका ग्राफ तो ऐसे आएगा, ऐसे आएगा ना। हाँ चलो भाई मिला दिया, यहाँ से यहाँ से हम इसको वो कर दिया, राइट, ऐसे रहेगा। इसका ग्राफ कैसे आएगा बताओ मुझे, इसका ग्राफ सर ऐसे आएगा, है ना, आएगा, और ये इधर से ऐसे जाएगा। तो ये दोनों को अगर हम देखें, दोनों को मैच करें, तो यहाँ पे कुछ वैल्यू, यहाँ पे पॉजिटिव वैल्यू है, इस पॉइंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कुछ पॉजिटिव वैल्यू है यहाँ पे, लेकिन इसकी वजह से नेगेटिव चार्ज की नेगेटिव वैल्यू है, तो ये कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो नया ग्राफ जो बनेगा, जो दोनों को अगर हम मर्ज करके बनाएंगे ग्राफ को, तो वो कैसे बनेगा, वो इस तरह से आएगा बेटा, जो ग्रीन वाला दिख रहा है ये आपका फाइनल ग्राफ होगा, राइट। हाँ, ये वाला ग्राफ होगा। और इसमें इसकी वजह से क्या चेंज आएगा, ये थोड़ा सा ज़्यादा नीचे कर दिया, हाँ ये आपका ये इस तरह से आएगा। किसकी वजह से, ये येलो जो बनेगा ना इसका, इसका नेगेटिव का नेगेटिव चार्ज करेगा, उसका कुछ तो इफेक्ट रहेगा ना यहाँ पर भी, राइट। और इसका पॉजिटिव का इफेक्ट रहेगा वो इधर, तो फाइनल ग्राफ इसका भी ये पॉजिटिव का इफेक्ट रहेगा कि नहीं रहेगा, हाँ पॉजिटिव चार्ज का, अरे फटाफट बोलो भाई, ये रहेगा ना थोड़ा सा ऐसे, तो ये आपका फाइनल जो ग्राफ बनेगा इसका वो ऊपर आ जाएगा, ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, तो ऊपर की तरफ रहेगा वैल्यू, ठीक है। समझ आ रही बात कि नहीं? हाँ, इस तरह का ही कुछ ग्राफ बनेगा फाइनल। ग्रीन वाला जो दिख रहा है वो फाइनल ग्राफ है बेटा आपका। तो ऐसे कुछ वेरिएशन करके डाल सकते हैं NEET में, और इससे ज़्यादा नहीं पूछेंगे शायद, ठीक है। हाँ, इतने में काम चल जाएगा हमारा। अगर ये ग्राफ आपको समझ में आ गया तो ये चीज़ क्लियर है आपकी। Okay, so next let us move on. अब ये तो हो गया पॉइंट चार्ज की वजह से पोटेंशियल। अगर हमें कहें कि कोई भी, जैसे एक शेप ले लेते हैं, कुछ और क्वेश्चन आ जाएंगे इस पर, हाँ ओके, ये शेप ले लेते हैं। ये सपोज एक स्क्वायर है, क्या है, स्क्वायर है, राइट। अगर मैं इस पे यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज रख दूँ, इसके वर्टेक्स पे, यहाँ पे आपने प्लस क्यू रख दिया, यहाँ पे प्लस क्यू रख दिया, यहाँ पे प्लस क्यू रख दिया चार्ज, और इसका सेंटर है, सपोज सेंटर से ये डिस्टेंस आपकी ए हो गई, तो सबकी ए ही रहेगी डिस्टेंस, इसकी भी ए रहेगी, इसकी भी ए रहेगी, इसकी भी ए रहेगी, यहाँ से सेंटर से डिस्टेंस, राइट। मैं साइड की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ये वाले डिस्टेंस की बात कर रहा हूँ। तो इसकी वजह से यहाँ पर, अच्छा इससे मैं कंफ्यूज मत होना कि साइड आर है तो ये, अगर ये साइड आर गिवन है बेटा तो कितनी रहेगी, चलो यार कोई कंफ्यूजन कंफ्यूजन आ जाएगा आपको, तो हम उससे ही कर लेते हैं। लेट अस अज्यूम कि इसकी साइड जो है ये आर है, ये साइड है ना, ये डिस्टेंस, ये भी आर रहेगी, स्क्वायर है, तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये ट्रायंगल बन गया हाइपोटेनियस, और ये सेंटर पॉइंट ये है हमारा, तो सेंटर पे ये डिस्टेंस कितनी आ जाएगी, अगर हम इससे निकालेंगे ये R square plus R square का स्क्वायर है ना, हाँ स्क्वायर रूट में है ना, हाँ रूट टू आर हो जाएगी, root two R by two, यानी ये हो जाएगी आपकी आर बाई रूट टू। तो यहाँ से भी इतनी आर बाई रूट टू होगी, इधर से भी आर बाई रूट टू होगी, इधर से भी आर बाई रूट टू होगी। तो हम बात कर सकते हैं कि अब सेंटर पे सपोज ये आपका ओ है पॉइंट, तो ओ पर जो पोटेंशियल होगा वो कितना होगा निकाल सकते हैं बिल्कुल। क्या मतलब हुआ इसका पोटेंशियल निकालने का मतलब, भैया हम यहाँ पर, ये भी पॉजिटिव चार्ज है ना, हाँ, यहाँ से हम लेके आए हैं इसको, पहले इन्फिनिटी बिठाया, उसके बाद में मतलब यहाँ पे चार्ज को लेके आए है ना, नहीं नहीं नहीं, ये तो आपका पोटेंशियल एनर्जी निकालने का तरीका है, राइट। तो क्या कह रहे हैं हम, हम इन्फिनिटी से एक चार्ज को यहाँ पर लेके आए तो उस चार्ज को, यूनिट चार्ज को इसके अगेंस्ट वर्क करना पड़ा, इसके इफेक्ट के, है ना, इसके अगेंस्ट भी वर्क करना पड़ेगा, इससे जो फोर्स लगेगा उसके अगेंस्ट वर्क करना पड़ेगा नहीं करना पड़ेगा? बिल्कुल करना पड़ेगा सर। इसके अगेंस्ट भी जो फोर्स इन्फिनिटी से लेके आएंगे तो ये भी, इसका फोर्स भी काम करेगा उसके अगेंस्ट में, इसका फोर्स भी काम करेगा, इसका फोर्स भी काम करेगा, सबके फोर्स अलग अलग काम करेंगे ना। हाँ, ये तो इसको समझने का मेथड हो गया, लेकिन हम सीधा निकाल सकते हैं। क्या सीखा था हमने कि भाई किसी भी पॉजिटिव चार्ज से आर डिस्टेंस पे जो, आ, हमारा पोटेंशियल होता है वो के क्यू बाई आर होता है। तो यहाँ पे डिस्टेंस कितनी है, R by root two. So इसकी वजह से अगर हम देखें तो K Q by R by root two plus इसकी वजह से भी सेम रहेगा। सो के क्यू सारे पॉजिटिव चार्ज हैं, R by root two plus K Q R by root two plus K Q R by root two. Simple calculation कर लेंगे, कर लेंगे नहीं? हाँ, अगर अब हम क्या काम करें, थोड़ा चेंज कर दिया हमने, सपोज अगर हम इसको माइनस कर देते हैं, माइनस क्यू हो गया तो कितना रहेगा इस केस में क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। हाँ, कलर चेंज करके फिर करते हैं इसको, राइट। हाँ, तो आपको ध्यान भी रहेगा कि हमने क्या काम किया। अब हमने इसको माइनस कर दिया, सपोज ये माइनस हो गया, राइट। तो क्या आएगा अब नया, वी ओ आपका हो जाएगा, इसकी वजह से पॉजिटिव, इसकी वजह से पॉजिटिव, इसकी वजह से पॉजिटिव और इसकी वजह से नेगेटिव, बराबर ही है सारे, डिस्टेंस बराबर है ना, चार्ज भी बराबर है। सो केवल two times of K Q by R by root two, वहाँ पे कितना है ये, ये फोर टाइम्स है, four into K Q R by root two, है ना, होगा कि नहीं होगा? वेरी गुड। सो ये ऊपर जाएगा two root two K Q by R. और अगर मैं ये क्या काम करता हूँ, एक और चेंज करता हूँ, चलो अब मैंने एक चार्ज को और नेगेटिव कर दिया, कौन से को, किसी को भी कर दो, कोई फ़र्क पड़ना है क्या? अगर मैं इसको नेगेटिव कर देता हूँ तो देखो इसकी वजह से नेगेटिव पोटेंशियल यहाँ पे, इसकी वजह से minus K Q by R by root two negative potential, इसकी वजह से पॉजिटिव, इसकी वजह से पॉजिटिव। सो अब इसमें नेक्स्ट कंडीशन में हो, क्या होगा, सब दो प्लस के दो माइनस के जीरो, है ना, होगा कि नहीं होगा? कोई डाउट है इसमें? अगर मैं यही इनके पोजीशन को चेंज कर देता हूँ, अगर माइनस क्यू यहाँ के बजाय यहाँ पे रख देते, प्लस को प्लस क्यू यहाँ पे रख देते, फिर पोटेंशियल कितना होगा, वही जीरो रहेगा बेटा। क्यों? क्योंकि पोटेंशियल कैसी है, स्केलर क्वांटिटी है, तो पोटेंशियल आपका चेंज किस पे, डायरेक्शन पे डिपेंड नहीं करता, चेंज नहीं होता डायरेक्शन के साथ में। ठीक है, समझ में आई बात? ग्रेट। अब नेक्स्ट जो लेक्चर करेंगे हम, उसमें हम जो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड चार्ज होता है ना, कंटिन्यूस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, यूनिफॉर्मली और नॉन यूनिफॉर्मली दोनों ही होते हैं, पर आपके सिलेबस में यूनिफॉर्मली चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन का ही आता है शायद, जहाँ तक मुझे पता है ना, हाँ बिल्कुल वही है। तो हम नेक्स्ट लेक्चर में यूनिफॉर्मली चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन यानी कंटिन्यूस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, उसके कारण जो पोटेंशियल वगैरह होता है, कैसे वेरी करता है, वो सब चीज़ें नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहिए और अपनी प्रिपरेशन का मोमेंटम बनाए रखिए। मेरी तरफ से आपको बहुत सारी शुभकामनाएं हैं। चूकना नहीं बेटा, मेहनत करते रहना है। चलो।